नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का TheBooksClub में स्वागत है। मित्रों, आज हम परीक्षावाणी बुक से क्षुद्रग्रह, पुच्छल तारे एवं उल्का से रिलेटेड 24 क्वेश्चंस लेके आए जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं और कई एग्जाम में लगातार पूछे भी गए हैं और आप देखेंगे भी कि कौन से एग्जाम में कब पूछा गया है। कोशिश ये करेंगे कि इस वीडियो में इन क्वेश्चनों को अच्छी तरीके से समझकर याद कर लेंगे। और जो मित्रों द्वारा ये पहला ही बार वीडियो देखा जा रहा है वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि लगातार वीडियो आपको प्राप्त करना है और देखना है। और जो आप लोगों ने स्टडी ग्रुप अपने बना रखे हैं व्हाट्सएप पर, इन उसमें इसको ज़रूर शेयर करना, जिससे और जो स्टूडेंट स्टडी कर रहे हैं उनको इसका लाभ मिलता रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, क्षुद्र ग्रहों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन्न आकारों के चट्टानी मलबे हैं। दूसरा, अधिकांश क्षुद्र ग्रह छोटे हैं किंतु कुछ का व्यास 1000 किलोमीटर तक बड़ा है। और तीसरा पॉइंट है, क्षुद्र ग्रहों की कक्षा बृहस्पति और शनि की कक्षाओं के मध्य स्थित है। ये आईएएस के उन्नीस सौ अट्ठानवे के एग्जाम में पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा आंसर नंबर सी होगा, एक और दो जो है सही है। क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन्न आकारों के चट्टानी मलबे हैं। और दूसरा, अधिकांश क्षुद्र ग्रह छोटे हैं किंतु कुछ का व्यास 1000 किलोमीटर तक बड़ा है। तो इसका C is the right answer. Next question देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, धूमकेतु की पुच्छ सूर्य से परे दृष्टिगोचर होती है क्योंकि, तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा, सूर्य द्वारा उत्सर्जित विकिरण धूमकेतु पर भेद्य दाब डालता है जिससे उल्का पुच्छ सूर्य से दूर क्षिप्त हो जाती है। धूमकेतु की पुच्छ सूर्य से परे दृष्टिगोचर होती है क्यों? क्योंकि सूर्य द्वारा उत्सर्जित विकिरण धूमकेतु पर भेद्य दाब डालता है जिससे उल्का पुच्छ सूर्य से दूर क्षिप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों को क्या कहते हैं? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आईएएस के उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया, यूपी पीसीएस की मेंस में 2008 में पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर होगा क्षुद्र, क्षुद्र ग्रह। मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों को क्या कहते हैं? क्षुद्र ग्रह कहते हैं। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, उल्का है, उल्का क्या है? इसका आंसर होगा बी, बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव्य का अंश। उल्का किसे कहते हैं? बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए द्रव्य का अंश क्या कहलाता है? उल्का कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, शूमेकर लेवी नाइन धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? ये I S उन्नीस सौ पंचानवे के एग्जाम में पूछा गया है। शूमेकर लेवी नाइन धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? तो इसका जो सही आंसर होगा सी, बृहस्पति से टकराया था। किससे टकराया था? बृहस्पति से टकराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, हेल ब्राप किसका नाम है? तो ये जो है पुच्छल तारा का नाम है। हेल ब्राप किसका नाम है? पुच्छल तारा का नाम है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट एसएससी उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया है, क्षुद्र ग्रहों एवं सूर्य के बीच ग्रह कौन-कौन से हैं? तो इसका आंसर होगा सी, बुध, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल। क्षुद्र ग्रहों एवं सूर्य के बीच ग्रह हैं कौन? बुध है, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, एस्टेरॉयड बेल्ट की उपस्थिति किन दो ग्रहों के मध्य है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो डी होगा, बृहस्पति और मंगल के बीच। आर ए एस उन्नीस सौ छियानवे में पूछा गया है, एस्टेरॉयड बेल्ट की उपस्थिति किन दो ग्रहों के मध्य है? तो बृहस्पति और मंगल के मध्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, पुच्छल तारे चमकते हुए प्रकाशीय पिंड हैं जो परिक्रमा करते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये यूपी पीसीएस उन्नीस सौ निन्यानवे में पूछा भी गया है। तो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। पुच्छल तारे चमकते हुए प्रकाशीय पिंड हैं जो परिक्रमा करते हैं, किसकी? सूर्य के करते हैं। C is the right answer. Next question देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, उन्नीस सौ अट्ठानवे की नियोनिड उल्का वृष्टि थी। नंबर पहला पॉइंट है तुला तारामंडल में घटने वाली परिघटना, दूसरी एक परिघटना जो तैंतीस वर्षों बाद फिर घटी थी, थर्ड है एक परिघटना जिसमें टेम्पल ट्यूटल नामक धूमकेतु जुड़ा है, और चौथा एक टूटते तारों की परिघटना। नीचे दिए गए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर दीजिए। तो इसका जो सही आंसर होगा डी होगा, दो, तीन और चार। तो उन्नीस सौ अट्ठानवे की नियोनिड उल्का वृष्टि में नंबर जो दूसरा पॉइंट है एक परिघटना जो तैंतीस वर्षों बाद फिर घटी थी, और फिर उसके बाद थर्ड था एक परिघटना जिसमें टेम्पल ट्यूटल नामक धूमकेतु जुड़ा है, और चौथा था एक टूटते तारों की परिघटना। तो इसका जो सही आंसर होगा डी होगा, जिसमें दो और तीन और चार सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन है ए आर एस उन्नीस सौ सत्तानवे में पूछा गया है, दोपहर के बारह बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई पड़ता है? तो इंद्रधनुष कहीं भी नहीं दिखाई पड़ता है, नहीं देख सकते हैं। तो इसका जो आंसर होगा वो डी होगा, दोपहर के बारह बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई पड़ता है तो नहीं देख सकते हैं, ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है हमारा, मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य स्थित किस क्षुद्र ग्रह का नामकरण युवा भारतीय वैज्ञानिक अक्षत सिंघल के नाम पर किया गया है? तो क्षुद्र ग्रह 12599 का नाम जो है अक्षत सिंघल के नाम पर किया गया है। मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य स्थित किस क्षुद्र ग्रह का नामकरण युवा भारतीय वैज्ञानिक अक्षत सिंघल के नाम पर किया गया है? तो क्षुद्र ग्रह 1299 के नाम पर किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, हेली नामक पुच्छल तारा अंतिम बार कब दिखाई पड़ा था? आर एस उन्नीस सौ बानवे में पूछा गया तो 1986 में दिखाई पड़ा था। Option B is the right answer. Halley नामक पुच्छल तारा अंतिम बार कब दिखाई पड़ा था? तो उन्नीस सौ छियानवे में दिखाई पड़ा था। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, option number B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, हेली पुच्छल तारा भविष्य में कब दिखाई पड़ेगा? ये भी वेरी इंपॉर्टेंट आंसर है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर होगा दो हज़ार बासठ में। Option number D is the right answer. Halley पुच्छल तारा भविष्य में कब दिखाई देगा? तो दो हज़ार बासठ में दिखाई देगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, कैरोन नामक ग्रह का चक्कर लगाती है, किसका चक्कर लगाती है? इसका तो सही आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर ए, शनि एवं यूरेनस के बीच। कैरोन नामक ग्रह का चक्कर लगाती है, किसका लगाती है? शनि एवं यूरेनस के बीच। इसमें एक व्याख्या भी दी गई है साथ में कि जब उक्त प्रश्न पूछा गया था तब सूर्य का दूरस्थ ग्रह वरुण था और कैरोन नामक जो ये है उपग्रह यम का है, यम का ये उपग्रह है, ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ये सीडीएस के एग्जाम में उन्नीस सौ अट्ठानवे में पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, टेम्पल वन क्या है? टेम्पल वन क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा सी, धूमकेतु है। टेम्पल वन क्या है? धूमकेतु है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है? टेम्पल वन की अवस्थिति कहाँ है? इस समय अवस्थिति क्या है? टेम्पल वन की अवस्थिति कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर होगा मंगल और बृहस्पति के बीच। Option number C is the right answer. Tempel one की अवस्थिति कहाँ है? मंगल और बृहस्पति के बीच। ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जापान द्वारा म्यूसेस सी नामक यान किसके अध्ययन के लिए भेजा गया था? तो इसका सही आंसर होगा जो है आंसर डी होगा, क्षुद्र ग्रह के विषय में, यानी क्षुद्र ग्रह के विषय में। जापान द्वारा म्यूसेस सी नामक यान किसके अध्ययन के लिए भेजा गया था? तो क्षुद्र ग्रह के विषय में के लिए जानने के लिए भेजा गया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोनार झील कहाँ स्थित है? तो ये महाराष्ट्र में स्थित है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही होगा। लोनार झील कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। Option number D is the right answer. Next question है, लघु ग्रह किसकी उपमा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा क्षुद्र ग्रह के। Option number A is the right answer. लघु ग्रह किसकी उपमा है? तो ये क्षुद्र ग्रह की उपमा है। Option number A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कथन ए, धूमकेतु की पूंछ सदैव सूर्य से दूर रहती है। कारण आर, धूमकेतु की पूंछ गैसों एवं बर्फ के छोटे-छोटे कणों से बनी होती है। सही उत्तर का चयन कीजिए नीचे दिए गए कोड की सहायता से। यूपी लोअर 2008 में पूछा गया, तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी होगा। ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या नहीं है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो बी होगा। कथन ए, धूमकेतु की पूंछ सदैव सूर्य से दूर रहती है। कारण आर, धूमकेतु की पूंछ गैसों व बर्फ के छोटे-छोटे कणों से बनी होती है। तो B is the right answer. A और बी दो, ए तथा आर दोनों सही है, परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव होती है, ये उत्तर प्रदेश सिविल जज 2006 में पूछा गया है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सूर्य से दूर। Option number B is the right answer. पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव होती है सूर्य से दूर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, क्षुद्र ग्रहों तथा धूमकेतु के बीच क्या अंतर होता है? तो नंबर वन पॉइंट है, क्षुद्र ग्रह लघु चट्टानी ग्रहकाएं हैं, जबकि धूमकेतु हिमशीतित गैसों से निर्मित होती हैं, जिन्हें चट्टानी और धातु पदार्थ आपस में बांधे रखते हैं। दूसरा है, क्षुद्र ग्रह अधिकांशतः बृहस्पति और मंगल के परिक्रमा पथों के बीच पाए जाते हैं, जबकि धूमकेतु अधिकांशतः शुक्र और बुध के बीच पाए जाते हैं। नंबर थर्ड है, धूमकेतु गोचर दीपदान पुच्छ दर्शाते हैं, जबकि क्षुद्र ग्रह यह नहीं दर्शाते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा, इसका सही आंसर हमारा होगा, ये आंसर इसका होगा बी। इसका सही आंसर क्या होगा हमारा, बी आंसर इसका सही होगा हमारा। क्यों? क्योंकि जो पहला पॉइंट है और जो तीसरा पॉइंट है, यही दोनों पॉइंट इसके सही हैं। फिर से एक बार देख लेते हैं। पहला पॉइंट, क्षुद्र ग्रह लघु चट्टानी गहकाएं हैं, जबकि धूमकेतु हिमशीतित गैसों से निर्मित हैं, जिन्हें चट्टानी और धातु पदार्थ आपस में बंधे रहते हैं। तो पहला पॉइंट सही है और तीसरा पॉइंट सही है। धूमकेतु गोचर दीपदान पुच्छ दर्शाते हैं, जबकि क्षुद्र ग्रह यह नहीं दर्शाते हैं। Option number B is the right answer. अब हमारा लास्ट क्वेश्चन है 24 नंबर का। मार्च 2015 में प्रकाशित पत्रिका टेक्टोनोफिजिक्स के अनुसार, टेक्टोनोफिजिक्स के अनुसार विश्व का सबसे बृहद ज्ञात क्षुद्र ग्रह प्रभाव क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया में। इसका B is the right answer. ये भी यूपी पीसीएस 2015 में पूछा गया है। मार्च 2015 में प्रकाशित पत्रिका टेक्टोनोफिजिक्स के अनुसार विश्व का सबसे बेहद बृहद ज्ञात क्षुद्र ग्रह प्रभाव क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया में। तो मित्रों आपका बिना समय गवाए हमने बहुत स्पीड में इन सारे क्वेश्चनों को आपको पढ़ा दिया। फिर से इसका जल्दी से एक बार रिवीजन कर लेते हैं। और मित्रों जो लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और कमेंट शेयर करना मत भूलिएगा, इससे हमें थोड़ा सा एक एनर्जी मिलती है और लगातार वीडियो बनाने की। तो पहला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्षुद्र ग्रहों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसका क्या है, क्षुद्र ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने वाले विभिन्न आकारों के चट्टानी मलबे हैं। दूसरा, अधिकांश क्षुद्र ग्रह छोटे हैं किंतु कुछ का व्यास 1000 किलोमीटर तक बड़ा है। और नंबर थर्ड पॉइंट है, क्षुद्र ग्रहों की कक्षा बृहस्पति और शनि की कक्षाओं के मध्य स्थित हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी होगा हमारा, 1 और 2 इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, धूमकेतु की पुच्छ सूर्य से परे दृष्टिगोचर होती है क्योंकि, सी इसका सही आंसर होगा, सूर्य द्वारा उत्सर्जित विकिरण धूमकेतु पर भैज दाब डालता है जिससे उल्का, उल्का पुच्छ सूर्य से दूर क्षिप्त हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, मंगल और बृहस्पति की कक्षाओं के बीच सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करने वाले शैल के छोटे टुकड़ों को क्या कहा जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका आंसर होगा डी, क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। उल्का क्या है? बाह्य अंतरिक्ष से पृथ्वी के वायुमंडल में प्रविष्ट हुए दिव्य का अंश। Option number B is the right answer. Next question देख लेते हैं, शूमेकर लेवी 9 धूमकेतु किस ग्रह से टकराया था? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो बृहस्पति से टकराया था, C is the right answer. अगला क्वेश्चन है, हेल बार्प किसका नाम है? तो ये है पुच्छल तारा का, option number A is the right answer. अगला देख लेते हैं, क्षुद्र ग्रहों एवं सूर्य के बीच ग्रह कौन कौन से हैं? तो C is the right answer, Budh, शुक्र, पृथ्वी एवं मंगल। अगला है नेक्स्ट क्वेश्चन, एस्टेरॉयड बेल्ट की उपस्थिति किन दो ग्रहों के मध्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा डी, बृहस्पति और मंगल के मध्य है। अगला, पुच्छल तारे चमकते हुए प्रकाशीय पिंड हैं जो परिक्रमा करते हैं, किसकी परिक्रमा करते हैं? तो ये सूर्य की परिक्रमा करते हैं, C is the right answer. Next question देख लेते हैं, 1998 की लियोनिड उल्का वृष्टि थी, तो इसका जो सही आंसर था उसका आंसर था दूसरा, तीसरा और चौथा सही है, तो option number D is the right answer. एक परिघटना जो 33 वर्ष बाद फिर घटी थी, एक परिघटना जिसमें टेम्पल ट्यूटल नामक धूमकेतु जुड़ा है, एक टूटते तारों की परिघटना, D is the right answer. Next question क्या है, दोपहर के 12 बजे किस दिशा में इंद्रधनुष दिखाई पड़ता है? तो इसका आंसर होगा डी, नहीं देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मंगल और बृहस्पति ग्रहों के मध्य स्थित किस क्षुद्र ग्रह का नामकरण युवा भारतीय वैज्ञानिक अक्षत सिंघल के नाम पर किया गया है? तो आंसर ए सही होगा, क्षुद्र ग्रह 12599। अगला है, हेली नामक पुच्छल तारा अंतिम बार कब दिखाई पड़ा था? तो 1996 में दिखाई पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेली पुच्छल तारा भविष्य में कब दिखाई पड़ेगा? तो दो हज़ार में दिखाई देगा। D is the right answer. Charon नामक ग्रह का चक्कर लगाती है, किसका चक्कर लगाती है? तो इसका जो सही आंसर था वो शनि एवं यूरेनस के बीच। अगला क्वेश्चन था टेम्पल वन क्या है? तो टेम्पल वन क्या है? इस इसका सही आंसर था धूमकेतु है। टेम्पल वन वन की अवस्थिति कहाँ पर है? तो इसका जो सही आंसर था वो आंसर था मंगल और बृहस्पति के बीच। Option number C is the right answer. Japan द्वारा म्यूसेस सी नामक यान किसके अध्ययन के लिए भेजा गया? तो क्षुद्रग्रह के लिए। D is the right answer. अगला क्वेश्चन था लोनार झील कहाँ स्थित है? तो महाराष्ट्र में स्थित है। लघु ग्रह किसकी उपमा है? तो इसका जो सही आंसर था वो क्षुद्रग्रह का। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कथन ए, धूमकेतु की पूंछ सदैव सूर्य से दूर रहती है। कारण आर, धूमकेतु की पूंछ गैसों व बर्फ के छोटे-छोटे कणों से बनी होती है। सही उत्तर का चयन करना था तो इसका जो सही आंसर था वो बी था। ए तथा आर दोनों सही हैं तथा आर ए की सही व्याख्या नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पुच्छल तारे की पूंछ की दिशा सदैव रहती है सूर्य से दूर। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है क्षुद्र ग्रहों तथा धूमकेतु के बीच क्या अंतर है? तो इसका जो सही आंसर था पहला और तीसरा, यानी जो है option number B is the right answer. Next question देख लेते हैं। अंतिम क्वेश्चन है मार्च 2015 में प्रकाशित पत्रिका टेक्नो फिजिक्स के अनुसार विश्व का सबसे बृहद ज्ञात क्षुद्रग्रह प्रभाव क्षेत्र कहाँ अवस्थित है? तो ऑस्ट्रेलिया में। तो मित्रों ये 24 क्वेश्चन थे, मोस्ट इंपॉर्टेंट थे, जो कई एग्जाम में पूछे गए हैं और कई एग्जाम में लगातार पूछे जाएंगे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए लगातार अपलोड करते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।